तो हेलो एंड वेलकम स्टूडेंट, तो क्या हाल चाल है आप सभी की? उम्मीद है कि आप लोग काफ़ी अच्छे होंगे। तो अगर आप लोग WBJEE एग्जाम 2023 का एग्जाम दिए हो तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि आज के वीडियो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं WBJEE के अंदर जो कॉलेज है उन कॉलेज के CSE और IT ब्रांच के CUTOFF के बारे में LAST CLOSING RANK किया जाता है। तो ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। और आप लोगों से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए आए हो तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारा चैनल अभी न्यू है। तो आप लोग का एक सब्सक्राइब हमारे लिए मोटिवेशन है। और ये जो CUTOFF मैं आप लोग बताने वाला हूँ ये आपका थर्ड राउंड का CUTOFF है, तो इसको आप लोग LAST CLOSING RANK मान के चल सकते हो। और ये जो CUTOFF है ऑल इंडिया कोटा का है, इसको आप लोग सभी स्टूडेंट लोग देख सकते हो। अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के बाहर से हैं तब भी देख सकते हैं, और वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट है तब भी आप लोग देख सकते हो। और देखिए, अगर आप लोग WBJEE एग्जाम पहली बार दिए हो, आपको काउंसलिंग वगैरह नहीं आता है और आप हमसे काउंसलिंग करवाना चाहते हो तो आप लोग हमारी काउंसलिंग सर्विस ज्वाइन कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, लिंक आप लोग क्लिक करोगे तो आपका इस टाइप का एक विंडो ओपन होगा। यहाँ पे थोड़ा नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा फुल काउंसलिंग आपका A to Z only four ninety nine rupees हम लोग चार्ज कर रहे हैं, जो कि आप लोग के लिए बिल्कुल अफोर्डेबल है। आप ये पढ़ सकते हो, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिएगा। फिर नेक्स्ट आपका ये वाला पेज न्यू पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ से आप लोग UPI ID से भी और आप लोग स्कैन करके भी पे कर सकते हो। और पे करने के बाद आप लोग उसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा और यहाँ पे जो व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है इस पर आप लोग सेंड कर दीजिएगा और आगे का कम्युनिकेशन आपका यहीं से स्टार्ट होगा व्हाट्सएप के थ्रू, ओके। इसमें आपको कुछ कुछ गवर्नमेंट कॉलेज भी दिखेगा, तो कॉलेज के नाम के आगे ना एच एस लिखा रहेगा और उसका मतलब है कि उसमें सिर्फ और सिर्फ वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोग ही एडमिशन ले सकते हैं, होम स्टेट, ठीक है। बाकी मैं बता दूंगा, ओके। तो देखिए, नंबर वन पर जो कॉलेज आपका JADAVPUR UNIVERSITY आप सभी जानते हैं। तो CSE ब्रांच की CUTOFF की बात करें तो एट में ब्रांच क्लोज हो जाता है, तो इसके लिए आपको टॉपर रैंक होना चाहिए। IT ब्रांच की बात करें तो नाइन्टी में एक ब्रांच क्लोज हो जाता है और ये राउंड थ्री का CUTOFF है, ठीक है। पे आता है आपका यूनिवर्सिटी ऑफ कोलकाता, इसको कोलकाता यूनिवर्सिटी भी बोलते हैं और ज़्यादातर स्टूडेंट कोलकाता यूनिवर्सिटी के नाम से ही जानते हैं। तो सेवन थर्टी में CSE ब्रांच क्लोज हो जाता है, वहीं पर नाइन फिफ्टी में IT ब्रांच क्लोज होता है। देन फिर आता है आपका कल्याणी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज। देखिए, इस कॉलेज के आगे एच एस लिखा है, तो इस इंजीनियरिंग कॉलेज में सिर्फ और सिर्फ वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोग ही एडमिशन ले सकते हैं। तो अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के बाहर के स्टूडेंट हैं तो आपको इस कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलेगा। तो कंप्यूटर साइंस ब्रांच जो है नाइन फिफ्टी में क्लोज हो जाता है, वहीं पर IT ब्रांच जो है पंद्रह सौ में क्लोज हो जाता है। फिर आता है आपका आई एम, ये एक प्राइवेट कॉलेज है और वेस्ट बंगाल के अंदर जो प्राइवेट कॉलेज है उसमें टॉप पे ये प्राइवेट कॉलेज आता है और इसमें सभी स्टूडेंट लोग एडमिशन ले सकते हैं, ऑल इंडिया के स्टूडेंट लोग, ओके। टू पॉइंट फाइव के यानी पच्चीस सौ में जो है कंप्यूटर साइंस का ब्रांच जो है क्लोज हो जाता है। वो चार हज़ार के अंदर रैंक है तो आपको IT ब्रांच मिलेगा, क्योंकि चार हज़ार में ही ब्रांच क्लोज हो जाता है IT ब्रांच। फिर सेकंड नंबर पर आता है हेरिटेज इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये भी एक प्राइवेट कॉलेज है और सेकंड टॉप प्राइवेट कॉलेज है आपका वेस्ट बंगाल के अंदर। तो थ्री के यानी तीन हज़ार कंप्यूटर साइंस ब्रांच का CUTOFF है, LAST CLOSING RANK. वहीं पे IT ब्रांच का सेम आई एम का जैसे ही फोर के चार हज़ार में आपका IT ब्रांच क्लोज हो जाता है। फिर आता आपका हल्दिया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ये भी आपका प्राइवेट कॉलेज है, सभी स्टूडेंट लोग एडमिशन ले सकते हैं, होम स्टेट आउटसाइड स्टेट सभी लोग के लिए, ठीक है। कंप्यूटर साइंस ब्रांच का LAST CLOSING RANK आठ हज़ार जाता है और IT ब्रांच का तेरह हज़ार। देन फिर आता आपका जलपाईगुड़ी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज, इसमें सिर्फ और सिर्फ वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोग एडमिशन ले सकते हैं। कंप्यूटर साइंस ब्रांच दो हज़ार दो सौ में क्लोज हो जाता है और IT ब्रांच तीन हज़ार दो सौ में क्लोज हो जाता है। एक और कॉलेज आता है आपका Ramakrishna Mahato government engineering college, इसको पुरुलिया गवर्नमेंट भी बोलते हैं और इसमें भी सिर्फ और सिर्फ वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोग एडमिशन ले सकते हैं और इसमें आपको तीन हज़ार में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है और पाँच हज़ार तक रैंक में आपको IT ब्रांच मिल जाता है। तो देखिए डियर स्टूडेंट, अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के बाहर के स्टूडेंट हैं, आपको जादवपुर, कोलकाता यूनिवर्सिटी या फिर यूनिवर्सिटी ऑफ कल्याणी, ये तीनों गवर्नमेंट कॉलेज है, अगर इसमें आपको एडमिशन नहीं मिलता है तो आप लोग आई एम, हेरिटेज और हल्दिया ये तीनों को देख सकते हो। ये तीनों प्राइवेट कॉलेज है और टॉप का कॉलेज माना जाता है आपका वेस्ट बंगाल के अंदर, ठीक है।
यहाँ पर आपको तीन नंबर पर कल्याणी गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज दिख रहा होगा। एक और कॉलेज आता है कल्याणी यूनिवर्सिटी, इसका फी काफ़ी कम है और इसमें सभी स्टूडेंट लोग एडमिशन ले सकते हैं, तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा। और बाकी मैंने आप लोग को बता दिया I am heritage और हल्दिया। एक और कॉलेज आता है नेरुला, इनको आप लोग ध्यान रखिएगा, इसको काफ़ी अच्छा कॉलेज माना जाता है वेस्ट बंगाल के अंदर। तो अगर आप लोग का रैंक अच्छा आता है तो इन्हीं कॉलेज का आप लोग प्रीफर करना, ओके। फिर आता आपका नेरुला इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, बाईस हज़ार तक में आपको यहाँ कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है और चालीस हज़ार तक रैंक में आपको यहाँ पे IT branch मिल जाता है। तो जिन स्टूडेंट लोग का रैंक जो बीस हज़ार के आसपास का है, आप लोग के लिए नेरुला काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। अगर दस हज़ार के अंदर है तो मैंने आप लोग को बता दिया I am heritage या हल्दिया, और बीस हज़ार के आसपास है तो आप नेरुला देख सकते हैं, ठीक है। फिर आता आपका government college of engineering and textile technology Berhampur, और इसी होम स्टेट वाले स्टूडेंट लोग के लिए है। पाँच हज़ार पाँच सौ में कंप्यूटर साइंस ब्रांच क्लोज हो जाता है, वहीं पर IT branch नहीं है। फिर आता है government college of engineering and leather technology Kolkata, ये भी होम स्टेट वाले स्टूडेंट लोग के लिए है। तीन हज़ार तक में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है और चार हज़ार रैंक में IT branch. फिर आता आपका Cooch Behar government engineering college, ये भी आपका वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोग के लिए है। छः हज़ार पाँच सौ में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है, IT branch नहीं है। फिर आता आपका government college of engineering and ceramic technology, ये भी आपका वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोगों के लिए है। दो हज़ार सात सौ में कंप्यूटर साइंस ब्रांच क्लोज हो जाता है और यहाँ पे भी आपको IT branch देखने को नहीं मिलता है। फिर आता आपका government college of engineering and textile technology Serampore, इसी टाइप का एक और कॉलेज है government college of engineering and textile technology Berhampur. ये दोनों ही कॉलेज का नाम सेम है, खाली लोकेशन अलग अलग है। एक आपका सेरमपुर में और एक दूसरा आपका बेरमपुर में, ठीक है। और ये दोनों ही कॉलेज वेस्ट बंगाल के स्टूडेंट लोगों के लिए है, होम स्टेट होना चाहिए। ये दोनों कॉलेज आपको चार हज़ार तक में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है सेरमपुर में, पाँच हज़ार पाँच सौ में आपको IT branch मिल जाता है। बेरमपुर की बात करें तो चार हज़ार पाँच सौ में आपको वहाँ पर कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है और छः हज़ार तक में आपको वहाँ पे IT branch मिल जाता है। दोनों ही गवर्नमेंट कॉलेज है। तो ये जितना भी गवर्नमेंट कॉलेज है, अगर आप लोग वेस्ट बंगाल के बाहर से हैं तो आपको इस समय एडमिशन नहीं मिल पाएगा। तो देखिए इसके बाद हम लोग कुछ ऐसे कॉलेज के बारे में बात करेंगे जहाँ पर आप लोग लो मार्क्स, अगर आपका मार्क्स जो है तीस, चालीस, पच्चीस, बीस इस टाइप का आ रहा है और C S C I T जैसे ब्रांच में पढ़ना चाहते हो तो ये सब कॉलेज में आप पढ़ सकते हो। लेकिन ये सब कॉलेज उतना डेवलप नहीं हुआ है। इसमें से आप लोग देखिएगा किसी कॉलेज का कैंपस थोड़ा छोटा है तो किसी का जो है इंफ्रास्ट्रक्चर उतना अच्छा नहीं है, तो ये सब कॉलेज में आपको कुछ ना कुछ कमी देखने को मिलेगा। लेकिन अगर आपका रैंक जो है सत्तर हज़ार, साठ हज़ार इस टाइप का है तब भी आपको ये सब कॉलेज में C S C I T जैसे ब्रांच मिल जाएगा। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि अगर आप लोग का रैंक उतना अच्छा नहीं आया है, साठ हज़ार सत्तर हज़ार के आसपास का है, तो आपको कॉलेज तो मिलेगा, लेकिन एक बार कॉलेज को ध्यान से देख लेना, उसके ऊपर रिसर्च कर लेना। हालांकि ये सब कॉलेज के ऊपर जल्द वीडियो आने वाला है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करके रख लीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले आता है Abacus institute of engineering management Mogra, ये कॉलेज आपका हुगली में है। सिक्सटी थ्री तिरसठ हज़ार में आपको यहाँ कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है। एकेडमिक ऑफ टेक्नोलॉजी, इसको ए ओ टी भी बोलते हैं, तेरह हज़ार पाँच सौ में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है। फिर आता है आपका बी पी पोद्दार, इसको अच्छा इंस्टीट्यूट माना जाता है, यहाँ पे आपको अंठावन हज़ार में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है और चौंसठ हज़ार में IT branch मिल जाता है। तो इसको आप लोग देख सकते हो, काफ़ी अच्छा कॉलेज माना जाता है। फिर आता है आपका Bengal institute of technology, B I T भी बोलते हैं इसको, यहाँ पे आपका पैंसठ हज़ार तक में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है, IT branch नहीं है यहाँ पे। फिर आता है आपका Birbhum institute of engineering and management technology, उनसठ हज़ार तक में आपको यहाँ पे कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है। फिर आता है आपका बजबज इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, तिरसठ हज़ार तक में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है, पचपन हज़ार में IT branch मिल जाता है। फिर आता है Kolkata institute of engineering and management, सैंतीस हज़ार तक में आपको यहाँ पे कंप्यूटर साइंस ब्रांच देखने को मिलता है और चौंसठ हज़ार तक में IT branch.
फिर आता है आपका F I T future institute of technology, चौंसठ हज़ार में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिलता है, वहीं पे साठ हज़ार में IT branch मिल जाता है। फिर आता है आपका J I S college of engineering, अड़तालीस हज़ार तक में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है और बासठ हज़ार में आपको IT branch मिल जाता है। फिर आता है आपका लास्ट टेक्नो इंटरनेशनल बाटानगर, इस नाम का आपका काफ़ी सारा कॉलेज देखने को मिलेगा। इसमें से आपका टेक्नो इंटरनेशनल सॉल्ट लेक, ये काफ़ी अच्छा कॉलेज माना जाता है। बाकी जो कॉलेज बाटानगर में है इसका कैंपस काफ़ी छोटा है, यहाँ पर आपको तिरसठ हज़ार तक में कंप्यूटर साइंस ब्रांच मिल जाता है, IT branch नहीं है। तो टेक्नो में एडमिशन लेना चाहते हो तो टेक्नो इंटरनेशनल सॉल्ट लेक में ही लेना, ओके। इसके अलावा कुछ कॉलेज और है लेकिन उसका CUTOFF जो है अभी तक नहीं आया है। जैसे उसका CUTOFF आता है वैसे आप लोगों को वीडियो बना के बता दूंगा। बाकी ये pdf आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ में आपको WhatsApp Group का भी लिंक मिलेगा, आप लोग दोनों में ज्वाइन हो जाएगा। बाकी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दो। इस चैनल में आपको WBJEE से रिलेटेड सारा ऑथेंटिक वीडियो और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। तो ठीक है, चलिए वीडियो कहीं खत्म करते हैं। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच। कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट कर सकते हो बिंदास।